राज़्धानी की मंडियों में अगले महीने से प्याज की धोक कीमत में प्रिधी हो सकती है प्रिधी की मुख्य वज़ा राजिस्तान और हर्याणा से लोकल प्याज की आवग में कमी है राजिस्तान और हर्याडा में प्याज की पुरानी फसर धेतों में लगभख खत्म होने के कागार पर है जिसकी वजह से राजधानी की आजार को मंडी में प्याज की आवग पर असर दिखा रहा है 30 जनवरी को यहां प्याज की आवग 1375.5 तन थी लेकिन इट 30 जनवरी को यह आग रागिल का 275.7 तन पर पहुच गया उसके बार एक परवरी को यह गिरावट 445.5 तन पर पहुच गई है मंडी में इन दिनों प्याज की आवग राधिस्तान और खर्याणा से भी होती है यहां की खेतों में लगी फसल लगधक खर्थी हो गई है जिस वजह से अगले कुछ दिनों में मंडी में यहां प्याज की आवग काफी कम रुख सकती है एक नजर प्रिशी मंत्राले के आंखडों पर डाले तो इस साल देश में प्याज का उत्पादन 177.1-2.0 लाग तन होने का अनुमाद है जबकि पिशले साल देश में 209.3-2.1 लाग तन प्याज का उत्पादत हुआ था दरसल एक साल से देश में प्याज की खीमतों में भारी गिरावत आई है भाव कम होनी की वजह से इस साल देश में किसानों ने प्याज की खेती को घटाया है जिस वजह से उत्पादन में काफी कमी आ गई है इस साल के क्रिशी मंतले की ओर से जारी पहले अग्रीम अनुमान के मताबिक देश में करीब साल भर से प्याज की कीमतों में भारी गिरावट की वजह से इस साल किसानों ने इसकी खेती घटा दी है जिस वज़े से देश में प्याज की पैदावार पिछले साल के मुकाबले करीब 12 लाग टन घटने का अनुमान लगाया जा रहा है जिस वज़े से देश में प्याज की पैदा रहा है